नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का आपके साथ मैं अक्षय बिद्वा आप देख रहा है सुराज एक्सप्रेस च्छत्रीस गल में इस बार एक नवेंबर से समर्थन मूली पर धान खरीदी की घोशना के बाद एक बार फिर से धान को लेकर सियासत गर्मा गई है बुपईश सरकार ने इस बार किसानों से 110 लाख मैट्रिक टंद धान खरीदने का लक्ष तेकिया है इसके साथी कॉंग्रस संगठन की ओर से धान खरीदी केंद्रों की विवस्था को दुरुस्त करने के लिए विभिन्ने कमेटियां बनाने की बात कही जा रही है ताकि चुनाव वर्ष में किसानों को किसी प्रकार की दिक्कत का सामना करना ना पड़े वहीं भाजपा का यह कहना है कि धान असल धान खरीदी तो केंद्र सरकार करती है राज़ सरकार तो किवले के जिंसी है तो फिर किसान किस बात का क्रेडिट लेना चाहती है साथ ही भाजपा सरकार से किसानों का दान, दाने दाने, दान खरीदने की मांग अब ये कर रहे हैं तो आई करते हैं चर्चा की शुगात और अस्वक्त प्रदेश अध्यक्ष किसान कॉंग्रेस रामबिला साहू जी हमारे साथ बने हुए हैं प्रत्यरूप वार परद्वार चल रहे हैं तो सबसे पहले किसान नेता होने के नाते पारसनात साहू आप से जाना चाहेंगे पॉलिटिकल बैकग्डाउंड आपका नहीं है आप क्रश्कों की आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से राजने से दल से सीधा तालोक नहीं रखते हैं आप सबसे पहले प्रतेनितु कर रहे हैं किसानों का तो इस वक्ट चतीस गड़ में धान खरीदी की स्थिति क्या है अबित्ध धान करेदी एक नंबर से चालू करने की जो सवसंद नंगिया है जि के लिए आठ जीलों के मुख्य मंद्री को मांग किया था और उसने माना इस मांग को और एक नंबर से धान खरेदी के निड़ने पर पहले तो हम मुख्य मंद्री को बहुत बहुत धन्यवाद ज्यापित करते हैं क्योंकि आप किसानों को बहुत से समस्या वह समना नहीं करना पड़ेगा हां साथ में हम यह भी मांग करते हैं कि महंगाई को देखते हुए कम से कम धान हमारी मांग को जरूर स्विगार करेंगे ठीक है लेकिन पिछले साल की जो परिशानिया थी आपको नहीं लगता कि इस साल परिशानिया नहीं आनी जाए चाहिए जैसे अभी हमने अपने रिपोर्ट में दिखाया कि बारदाने की प्रचुर मात्रा में परिशानी होती है समय पर पिमिंट नहुपाने परिशानी होती है रिरा उसी में मन अ किसानों का नंबर समय पर नहीं आ पाना इक तरकी परिशानी होती है तो इस तरकी को दिकते audiobook जो पिछले साल रही हों और आप चाहते ही किसाल ़ोठीक हों कि प्राक्रिति आप दा को छोड़ दिया जाए अगर सकार अभी इस तैयारी के लिए निस्ची दुरुप से इस साल पर सामी क्यम होगी उसका मैं कारण बता रहा हूं जैसे कही धान नमंबर में भी कटेगा तो पहले अर्ली वेराइटी का धान कटेगा वह समीतियों में जाएगा बिकरी के लिए तक तक दुसरा धान आजाएगा इस प्रकार क्रम से चलता रहेगा और उसे बार्दाने की ब्योस्था होगी ऐसा लगता है मुझे क्योंकि अब स समय है ठीक है चलिए लोटूंगा आपके पास संदीव शर्मा जी अमारे साथ हो और आप प्रदेश वाहरी भाजपा किसान मुर्चा के संदीव शर्मा जी आप जो स्थिती है अभी क्योंकि एक नमंबर से धान की खरीदी शुरू होने बाली है और जो मांग की जा रहे ही दाने दाने धान खरीदने को लेकर आप लोग मांग कर रहे हैं प्रदेश सरकारी के रहे हैं कि हमसे जातों केंद्र की तरफ से बहुत सारी पॉलिसी बनाई जाती है देखी अक्छा जी जब प्रिछला विधान सबाद चुनाओं के पहले जितनी भी सभाय हुई है बड़ी सभाय कांग्रेस पार्टी की जिसमें रहूल गांदी जी भी स्वयम थे रहूल गांदी जी ने कहा था कि हमारी सरकार जब आया जी तो हम 15 गूंटल का बेरियर हटा देंगे और उस वहाँ पर पर किसान अपने पात को बेचेंगे गुपेजी ने जो बिजली विलाफ का किसानों को बिजली विलाफ नहीं हुआ थो दाना धाना खरीदे की बाद आग 4 साल बीद गया लेकिए दाना धान नहीं खरीदे एक तरफ ते चाटी पिट रहे हैं कि हमारा रगबा बढ़ रहा है ज्यादा किसान लोग यहां पंजियन करा रहे हैं तो एक आप झान को भरूसाद है कि आप दाना जान खरेदेंगे। किया और उसका खाम्याजाज किसान भूगत रहे हैं आप जो कहते हैं हमने ज्यदादा धान खरीदा बार्दाना की हमको तकलीफ हुई हमारा रगबा काटने काम ने काम किया हमको तरह तरह के परिशान किये अभी पिछले पूरे सीजन में किसानों को आपने मिट्टी भरा खा हाध आने के बाद भी त्नी दोस्तर थी कि किसानों को डीटी और यूरिया में खरीदना पड़ा मैं कले अपने सोसाइटी में गया थे यूरिया से हमारा जो सट्राच सार्च को किसान को करोना रूपिया जो आप एक तरफ से डालने का काम कर रहे हैं दूसरे जेव से किसानों से पैसा लूटने का काम कर रही सरकार तो किसान हर तरह से हैरान है परिशान है और हम तो सरकार से मांग करते हैं रहुल गांधी जी ने जो वादा की हम दाना दाना धान खरी देंगे तो यह सरकार दाना दाना धान खरी दें तो मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे कि आजकल तो लोगों में ये भी बात हो कि ये कि लोग आकर के बहुत सारी जगों में बात करते हैं वो कहीं न कहीं लोग राजनेतिक दल से जुड़े रहते हैं कांग्रेस पार्टी को कवर फायर भी देने का काम करते हैं किसान नेता बन करके आते हैं कई जगा तो यह इस तरह से काम भी कांग्रेस पार्टी कर रही है कि लोगों को अपने पक्षमे बोलने के लिए कवर फायर देने वाले लोग भी पैदा कर रहे हैं जूट का प्रचार करना विज्ञापन बाजी करना विज्ञापन बाजी करके पुरे देश के लोगों को गुमरा करना प्रदेश के लोगों को तो करी दिया देश के लोगों को गुमरा कर रहे हैं कहते कुछ हैं करते कुछ हैं वादा करते हैं सराब बंदी कर देंगे लेकिन कल कहते हैं कि जो समीति के अध्यक्षा हैं तो आपने किसाधार पर वादा क आज चुनाओ निकलने के बाद किस तरह की बात ये सरकार कर रही है, बहुत हास्यासपद है, निंदनी है, शर्मनाक है, आज इनके मंतरी से कहते हैं कि सराप से सड़क बनती उसी सपैसात है तो, तंखे मिलते हैं लोगों को, इनके मंतरी को सड़क के जो खराबी स्थिति तो इस सरकार की हालात ये है, आपको मैं बता रहा हूँ अप्छा जी, और बहुत दुरभागी जनके के सरकार है, करजे में डुबादी प्रदेश की जनता को, किसानों को, हर वर्ग को परिशानी है, चाहे उसी इक्षा करमी हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो महिलाय हो, चा केवल और केवल ये सरकार जो है, विग्यापन के अधार पर टिकने वाली सरकार है. पर राम्याज जी आवाज यापको, छाहे जोए प्रदेशनी हो, चाहे तो सब्सक्राइब अपर आपको, चाहे नहीं जोए जोए भी आपको, एक्षास जी एक मिर्टो कि जवग्या परासना साओ जी को आवाज नहीं आरे इस स्वाल का जवाब मैं दे तक छाहे, थीक्त ह कि आप जो सवाल का जवाब उन से पूछ रहे हैं मैं उसमें कहना चाहूंगा कि देखिए कुछ लोग मोदी विरोध में इतने अंद भक्त हो गए हैं जिन लोगों ने लगातार यहां पर बिल गविरोध किया और तमाम तरह के तमासा कड़े किये तो जो लोग मोदी विरोध में बैठे हुए हैं ऐसे लोग कांग्रेस पार्टी को कवर फाय देने का काम करते हैं और ऐसे बहुत सारे लोग हैं तो ऐसे लोग भी आकर के यहाँ पर जो है और एक तरह से कवर फायर देने का काम करते हैं मैं आपको बता रहा हूँ तो इन सब आपके जो सवाल के जवाब है उसमें जो सवाल उस पर इस तरह के जवाब है मेरे कि कवर फायर देने माले लोग भी आज पूरे प्रदेश में है और वो छुपाते हैं कि वो किसी राजितिक दल से सब्बंध है कि नहीं है लेकिन आप उनकी पुराने सारे रिकार्ड उठा करके देखेंगे किस ढंग से यहां पर बिल के विरोध करने के लिए आए थे राजी में बड़ा प्रदर्शन किये थे और उस प्रदर्शन को राज रामिला साहो जी आपने सुना संधीव शर्मा जी को आपने पारसना साहो जी को भी सुना जाय जोहर जाय चैठिरगड मैं मैं सबसे पहले तो चैठिरगड के चैठिरगड के सबस्वी मुख्यमंदरी आदरू भूपेर बग्यल जी को बहुत-बहुत बधाई और सुबकामना देना चाहता हूँ जो एक नुवंबर से धान खरीदी चालू कर रहे हैं और यह इतिहासिक है चतिरगड मुख्यमंदरी के हर काम इतिहासिक है सारी काम गरीब और मद्दूर और युवा लोग के लिए है भारती जंदा पार्टी के साथी संदिप सर् बोजना है जित्ती भी काम है किसानों के लिए कर रहे हमारी चतिरगड के सरकार ने जो धान खरीदी का वादा किया है कि 9000 रुपिया पर कुंटल देने का आज भी दे रहे हैं और 15 कुंटल धान खरीदी का जो है भादपक साथी बोलते हैं कि हमारे भारती जंदा पार्टी के साथी ने पदाना दाना खरीदे थे ये बता दे कि भारती जंदा पार्टी साथी कित्ती धान खरीदे थे ये लोग 10 से 12 कुंटल खरीते थे जब कांग्रेस के साथी लोग अंदोलन किया धरना प्रदा से तब जाके 15 कुंटल ये लोग मुश्किल से खरीदे और ये पात čिप संदिप सर्मां जी उद्योग डालनेक बात आज भी कॉंग्रेस के सरकार गांगां में उद्ध्योग इस्तापित करनेगों ठीजार रहे, जीला में तयार है, ब्लाक में तयार है, ये लोग बस pas कागज देनें पिछे हट रहे ह European लोग चाहते हैं उद्द्योग के लिए अगर केंद्रा सरकार इन उसी दे दे तो 36 गड़ में किसान उन्नत हो जाएंगे विकास सिल हो जाएंगे इसलिए उसी रोक के रखे और ये लोग क्या हित के बात करेंगे आज आप स्वेम देख रहे हो आज 36 गड़ के किसान खुशाल सिधा पैसा है तो पीड़न देख लाग के लग से और दूसरे तरफ वियापार छोड़के आज किसान दान उतपादन में आज लोग लग रहे तो ये लोग भारती जंदा पार्टी के लोग को नेती करिकार ने हैं किसान हित में बात करने के यही मेरा बोलना है संदीव शर्माजी आप कुछ कह रहा हैं बताइए ने मेरा तो सिर्फ इतना सवाल है राहूल गांधी जी ने बहुत जोड़ जोड़ से कहा था हम दाना धान करे देंगे पंदरा क्योंटल का लीमिट हम हटा देंगे चार साल बीद गया उसका क्या हुआ इसका जवाब देना चाहिए दुनिया वर के गोल्व बात बात बनाद दो इनसी देना तो इनसी देना चाहां एक बिजो निरतेगी आप लोग करेंद तेंदरा सारकार के बारे में आपने पर बोलेंगे तो दर्शक सुन पाएंगे तो अक्षाजी ऐसा है कि इस तरह से उद्विग्न होने से इस तरह से परेसान है रहान होके और एक जो हरवाड यह ने उससे डिवेट नहीं होता है मैं आपको बतारो यह कह करेंगे तो कुछ भी कर देंगे एक जगा इन्होंने फ्रूट पोसेसिंग के अदर नहीं इस पूला यहां पर दुनिया बर की बात करते हैं कि सानका पंप कर्णेक्सन का परी दर से ठागा इन्होंने यह जो लोग एक इस जो लोग है किसानों को जो खाद महंगा बेच जै नाँ परिशान हो आपको पुरा है और नहीं क्या रहे ना जाकर के पेपर को उसनेalsa Jahren पर दान खरी दो फूकस रही है ठीक है जितना बात करें उत्राइब आपको कड़ जाएगा जहां जाता है अब लोग का मोधिख खिलाब एक सब्द बोल के बतादो सर्मा जी लोग खिलाब एक सब्द बतादो यहां तो एक सब्सक्राइब पर रही है प्रीज पर हün Kristen ंअधेर पर तो थी एक सब्सक्राइब करना तो यहां बनारकी कर रहा है कि वोड़ी सरकार जो है किसान வरुदी सरकार है हम तो हम तो हाज भी जिकर रहे हैं आमने चार सल दाना दाना कर रहे हैं तो लेकिन आपसे नहीं होगा आप जो बोल रहा हुँ ना हमारी पार्टी ने अब कि चतिरगड के किसान भारती जनता पार्टी के भरोसा नहीं करने वाला है भूल जाइए भरोसा नहीं करेंगे चतिरगड के किसान भारती जनता पार्टी के उपर भरोसा करने वाला नहीं है आप तो कवर देने के लिए पैदा हुए जानते हैं यहां पर मुखोटा लगा के बैठते हो कि मैं किसी दल कर नहीं हूं करके आप लोग का जुड़ बोलने का ट्रेनिंग किया जाता है न भारती जनता पार्टी में थीके सर किसानों का मुद्दा है ठीके यह अगर आप लोग आपसी पॉलिटिक्स में जाएंगे तो फिर दर्शक का इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि डिवेड रोज हूता है ठीक है थीक है आप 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 में मैं पारसना साउजी को ला रहा हूं पारसना साउजी भी खुद किसान नेता हैं आप कांगरेस केमियों के किसान नेता है आप ब्ज़िये अभी इस वक धान खरीदी का कि जो बातें राहु गांदी ने कहीं है पंदरा कुंट्रेल प्रती एकड़का जो एक समर्थन मूल के आसपास और उने जो दिया है एक अमाउंट एक मूली जो गिना है समर्थन मूले अब इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए पीछे की जो पूरवर्ती सरकार थी धान खरीदी को लेकर उसकी नीतियों से आप संतुष्ट है या अब जो धान खरीदी हो रही है आईगी एक नविंबर से उसमें जो तब्दीलियां की गई है उसमें जो क्लॉज बद्ली गए उसे लिए कर आप जादा सब्दुष्ट है प्रदेश का किसान चत्रेश का किसान तीक है मुझे समय दिया गया है आप दोनों साथ इन्ना बोलें और पहले जो भारती जनता पार्टे के सरकार थे निश्टित रूप से उसमें एक वादा कि नहीं है अगर भारती जनता पार्टी किसान ही तेसी है कांग्रेस की तेसी है दोनों को मिल करके किसानों को हित हो ऐसा कदम उठाना चाहिए निस्चित रूप से जो एथेनाल सेंद्र लगेगा तो आप लोगों को चिलाने की ज़रुत नहीं पड़ेगी आप लोगों खरिदने की ज़रुत नहीं पड़ेगी कमपनिया जो है किसानों सिधे ले लेगा अन्यथा योग एक दूसरे का मदद करना चाहिए तभी किसानों का हित होगा अन्यथा हम किसान सब समझते हैं और समय आने पर उत्तर देते हैं ठीक है तो यह बताएए रामविला साहुजी की अभी पारसना साहुजी ने धान खरीदी को लेकर धान की जो रेट्स हैं उससे लेकर जो बात कही है तो अगर भवश में कुछ ऐसे टेक्नलोजी आती है और उन्हें एथनॉल साहिंत का भी जखर किया इस तरह की योजना अगर बताना चाहा हूं उद्धोग धारीत मनला भए यह अबन प्लांट का एणौसी के लिए अभी लगातार लगे हुए अगर उद्धोग के लिए हमनों को छतिरगर दे दे जो किसी धारीत उद्धोग है उद दो के लोसी मिल यादत पएक बीजा धान खरीने को छतिरगर सरका तेर दियार और रही सवाल अभी जो ध्यूस्था किसी प्रकार से न हो इसलिए पूरा कालेक्टरों को समस्ता दिकारिओं को निर्देशित किया गया है कि किसान का पूरा सहयोग किया जा ऑख किसी प्रकार की अभयोस्था कर सामना ना करना पड़े तो जो अभी 26 गण का जो सरकार है आप स्वयम देख रहे हैं हमारी भारता जनतिपार्टिक साथी बोल रहे हैं वह भी देख रहे हैं वह स्वयम किसान उतको कित्ति पादा हो रहा है लेकिन उनका मजबूरी है कि वह कांगरे की सर्गार यां 25 रुपे में धान खरीदी और इसकी लिए केंद्रक सर्गार समझता ही हो दिया चाहिए नरवा-गर्वा घुरुआ हो चाहिए धान खरीदो पूरा हाल इंडियों में पूरा देश में इसकी प्रसंसा हो रहा है भारती जन्ता के इनकी सपारान शर्माजी बता चार साल हुई है इसमें चामल के बाद में आपको केंद्र सरकार से कितना पैसा किसानों को दिया गया और आपने कितना पैसा दिया सदन में इनके नेताओं ने जवाब दिया है कि 52,000 करोड रुपे केंदर सरकार ने दिया है और हमने 11,000 करोड रुपे दिया है आप बताईए धान को कोन खरीद रहा है पूरा धान जो है 36 गड़ का सपोर्ट प्राइस में खरीदने का काम नरेंद मोदी जी की सरकार केंदर की है इनको पीट तफ़ तपाने की जरुवत नहीं है और मैं आपको बता रहूं यह 25-25 रुपे की बात कर रहे हैं पिछले साल किसानों के धान को जो इन्होंने विलंब से खरीदा उस विलंब से खरीदने के कारण हर किसान को 405 रुपे प्रती क्विंटल का नुक्सान हुआ को बड़ी बात मत करें सवैन किसान है हमने पिछले बार मिका तक आप दिसंबर तक धान करें को मत्ते जाइए एक नौबर से खरीदिये हमारा भारी नुक्सान होता है और हमने जो कहा और जीतना हमारे नुक्सान हुआ हम ने आवाज उठाई हमारे जो प्रदेश अद्यक् आपके कारण आपके गलत नीतियों के कारण किसानों को हजारो करून रुप्याक नुक्सान हो गया, तब जाकर कि इनके कान चेता है और तब जाकर कि इनोंने एक नमबर से धान खरीनी की बात कही है, आप मेरे खुद भी देख लिजिए कि मैंने किसान मुर्दा के अधच के पूरा क्रेडिट जो हमारे चिट्थी लिखे है हमारे प्रदेश सद्याक्ष रूर्सावजी जो हमारे प्रदेश सद्याक्ष रूर्सावजी झाले संद्याक्ष रूर्सावजी